हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जिस अकॉर्डिंग मार्केट सिनेरियो अभी देखने को मिल रहा है, तो कल जब मार्केट ओपन होगा तो वो कौन से स्टॉक्स हो सकते हैं जिनमें गजब की तेजी देखने को मिल सकती है। With proper information, with proper logic मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। जब भी मैं ये वीडियो आपको बताता हूँ, मोस्टली यानी कि 95% ऐसा होता है कि जो स्टॉक्स बताए गए हैं उनमें सेम मूवमेंट देखने को मिला हो। यहाँ पे हम बात करेंगे ग्लोबल मार्केट के बारे में, एक बहुत बड़ी अपडेट भी निकल के आ रही है पावर सेक्टर से रिलेटेड, वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। और ऐसी सिचुएशन में कौन से स्टॉक्स में आपको निवेश करना चाहिए, क्योंकि ये जो सिचुएशन है बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है, क्योंकि कभी भी बहुत बड़ी गिरावट भी हो जाती है, तो आपको बहुत ही ध्यान से यहाँ पे इन्वेस्ट करना है। वीडियो आप पूरा देखोगे, एक एक चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। प्राइवेट Telegram channel जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराई हुई है, वो ज्वाइन कर लीजिए, सो that आपको with in the market hours भी अपडेट्स मिलती रहे और आप अवेयर रहो हर एक चीज़ से। सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूं कि जिस अकॉर्डिंग आज अगर आप देखोगे तो अपना इंडियन स्टॉक मार्केट एक टाइप से एट पार की क्लोजिंग देते हुए नजर आया, लेकिन फिर भी अगर आप देखो तो सिनेरियो कुछ ऐसे ही थे कि गिरावट हो रही थी या फिर थोड़ा बहुत रिकवरी भी देखने को मिली। लेकिन at the time of closing of the market आपको सेंसेक्स में 37 पॉइंट्स की गिरावट, निफ्टी 50 में 9 पॉइंट्स के आसपास, निफ्टी बैंक में 257, यानी कि पूरे चारों इंडाइसेस में सबसे बड़ी गिरावट निफ्टी बैंक में देखने को मिली है। निफ्टी मिड कैप में 48। मैंने अभी अभी तीन वीडियो ऑलरेडी अपलोड की हुई हैं जिसमें मैंने येस बैंक के बारे में बताया है, वो आप जाके देख सकते हो। फिर मैंने इन्फोसिस और विप्रो कैसे यहाँ से गजब के रिटर्न्स बना सकते हैं, एक प्रॉपर स्ट्रेटजी शेयर की है दूसरी वीडियो में, वो आप जाके देख सकते हो। और तीसरी वीडियो में मैंने आपको टाटा पावर के बारे में भी बताया है। तो ये मैंने आपको यहाँ पे बता दिया अपना इंडियन स्टॉक मार्केट आज कैसी क्लोजिंग देते हुए नजर आया है। अब मैं आपको डायरेक्टली लेके चलता हूँ कि आखिर ग्लोबल मार्केट के क्या सिनेरियोस चलते हुए नजर आ रहे हैं। तो अभी तक अगर हम यहाँ पे देखें S G X Nifty, Nasdaq, D X या एफ टी एस सी अगर हम यहाँ पे देखें तो कोई बहुत बड़ी गिरावट तो देखने को नहीं मिल रही है, बल्कि अगर आप देखोगे तो नैस्डैक, डी एक्स और एफ टी एस सी में तो एक अच्छी खासी मूवमेंट ही देखने को मिल रहा है, यानी कि पॉजिटिव साइड पे ही देखने को मिल रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि ग्लोबल मार्केट का असर कल के मार्केट पे इतना ज़्यादा नेगेटिव वे में तो नहीं पड़ने वाला है। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज का सिनेरियो क्या चल रहा है। आप यहाँ पे देखो इनका मार्केट अभी यहाँ पे ओपन ही हुआ है, लेकिन अभी अभी तक जो चीज़ें देखने को मिल रही हैं वो पॉजिटिव ही देखने को मिल रही है, यानी कि करीबन 0.72% के आसपास का अपसाइड मूवमेंट ही देखने को मिल रहा है। बस यहाँ से उम्मीद यही लगाई जा सकती है कि जब ये सिनेरियो यानी कि मार्केट क्लोजिंग तक पहुंचे तब भी ये तेजी बनी रहे, तो फिर तो कल इंडियन स्टॉक मार्केट में भी आपको एक अच्छी खासी रैली देखने को मिल सकती है। वहीं अगर हम बात करें तो नैस्डैक कॉम्पोजिट में तो और अच्छी खासी मूवमेंट देखने को मिल रही है। यहाँ पे आप देखो दस हज़ार नौ सौ छत्तीस के लेवल पे ट्रेड कर रहा है और करीबन 1.23% का अब तक यानी कि मार्केट ओपनिंग तक में ही आपको मूवमेंट देखने को मिल रहा है। अब अगर आप देखोगे तो चीज़ें कुछ ऐसी हुई हैं कि ये जो लेवल है वो आपको पिछले दो साल पहले भी देखने को मिला था, यानी कि नैस्डैक कॉम्पोजिट का मैं लेवल आपको बता रहा हूँ। तो अभी जिस अकॉर्डिंग चीज़ें हो रही हैं, रिसेशन हो रहा है, आईटी सेक्टर में जो इस अकॉर्डिंग आपको क्रैश देखने को मिल रहा है, बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे कि वॉर सिचुएशन है, इस वजह से ग्लोबल मार्केट में बहुत ही ख़राब इम्पैक्ट पड़ा है। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे 30 अक्टूबर 2020 को भी यही सेम लेवल आपको देखने को मिल रहे थे, यानी कि जो नैस्डैक है वो अपने दो साल पुराने लेवल पे ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। तो ये सारी चीज़ें आपको देख के चलनी पड़ेगी और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको जो इन्वेस्टमेंट है अपना वो देखना पड़ेगा, डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा। अब मैं आपको डायरेक्टली एक बड़ी रिपोर्ट दिखाता हूँ। सबसे बड़ी रिपोर्ट आ रही है पावर सेक्टर से रिलेटेड। आप यहाँ पे देखो, Adani Group to invest over 100 billion dollar in the next decade, 70% of the energy transitions। यानी कि गौतम अदानी का बहुत बड़ा बयान निकल के आया है। इन्होंने बोला है कि जो अदानी ग्रुप है वो करीबन 100 बिलियन डॉलर नेक्स्ट डेकेड यानी कि नेक्स्ट 10 सालों के अंदर अंदर इतना बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट करने वाला है, जिसमें से 70% जो होगा वो एनर्जी ट्रांजिशन में रहेगा। यानी कि अगर हम इन शॉर्ट देखें तो यहाँ पे डायरेक्टली बात करी गई है पावर सेक्टर में मेजरली इन्वेस्टमेंट के लिए। अब जब ओवरऑल ये जब बयान निकल के आया है, इनका जो बयान होता है बहुत ज़्यादा वैल्यू आज के टाइम पे तो रखता ही रखता है। तो जब ये सारे सिनेरियोज निकल के आएंगे तो ऑब्वियसली पावर सेक्टर ग्रो करेगा। और जब अदानी का यानी कि गौतम अदानी का बयान है तो डेफिनेटली इनके ग्रुप में तेजी देखने को मिल सकती है। तो चांसेस हैं कि कल आपको अदानी पावर में एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिल जाए। आज अगर आप यहाँ पे देखोगे 1.65% का रिटर्न था अपसाइड में, लेकिन फ्लक्चुएशन आप देख पा रहे हो कि किस अकॉर्डिंग हुई है। बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी थी इस शेयर में, लेकिन फिर भी जो क्लोजिंग हुई वो आपको यहाँ पे पॉजिटिव साइड डायरेक्शन में ही देखने को मिली। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पिछले एक साल के रिटर्न करीबन करीबन दो सौ पिचासी परसेंट के आसपास हैं और ये बहुत ही अच्छे खासे रिटर्न्स माने जाते हैं। ऐसा कहीं भी नहीं है कि ये रिटर्न्स बिल्कुल कम हैं। बहुत सारे लोगों को तो सालों लग जाते हैं, पाँच साल दस साल इतने रिटर्न्स कमाने में, लेकिन अदानी पावर ने पिछले एक साल के अंदर अंदर ही इतने रिटर्न्स दे दिए हैं। अब आगे कुछ स्टॉक्स के बारे में बात करें तो मैं आपको दिखाऊं इन्फोसिस का जो सिनेरियो चल रहा है ग्लोबल मार्केट में वो दिखा देता हूं। आप यहाँ पे देखो इन्फोसिस लिमिटेड एडीआर, आपको पता ही है कि न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पर भी जो इन्फोसिस है वो लिस्टेड है। तो आज करीबन करीबन जब मार्केट ओपन है तो डेढ़ परसेंट के आसपास का उछाल देखने को मिल रहा है।
इससे हम सीधा सीधा बोल सकते हैं कि अगर यहाँ पे डेढ़ परसेंट का उछाल है तो कल इंडियन स्टॉक मार्केट में आपको जब इन्फोसिस ओपन होगा तो करीबन एक परसेंट के आसपास का मूवमेंट तो डेफिनेटली देखने को मिल सकता है। अब चीज़ें बस यही है कि अभी तो मार्केट ओपनिंग है, हो सकता है कुछ ऐसे सिनेरियोज बन जाए, कोई न्यूज़ आ जाए कि ये डाउनफॉल भी हो जाए, पर जब ये क्लोजिंग होगी तो डेफिनेटली अगर ये पॉजिटिव साइड में रहेगा तो इन्फोसिस में भी कल आपको एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। अपने अगले स्टॉक के बारे में बात करें तो वो निकल के आता है विप्रो। अब विप्रो भी आपको पता है न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड है, इसमें भी करीबन आधे परसेंट का मूवमेंट तो देखने को मिल ही रहा है। ये बात तो आपको माननी पड़ेगी कि जब भी तेजी आती है तो इन्फोसिस में ज़्यादा आती है, विप्रो में कम आती है। जब भी गिरावट होती है तो विप्रो में ज़्यादा होती है और इन्फोसिस में कम होती है। तो यहाँ भी अगर आप देखोगे तो करीबन आधे परसेंट का मूवमेंट आपको अपसाइड में देखने को मिल रहा है। तो ये चीज़ें भी आप कंसिडर करके चल सकते हो कि कल हो सकता है जो IT sector के स्टॉक्स हैं, इन्फोसिस विप्रो तो बता दिया, केपीआईटी मैं हमेशा से बताते हुए आया हूँ इस सिनेरियो के लिए, हैप्पीएस्ट माइंड भी मैंने आपको बताया इस पर्टिकुलर सिनेरियो के लिए, तो इनको भी आप कंसिडर करके चल सकते हो, इन पे भी आप वॉच कर सकते हो स्टार्टिंग से ही। अब अगर हम आगे बात करें तो अदानी का जैसे मैंने आपको बयान बताया तो इसका इम्पैक्ट आपको अदानी एंटरप्राइजेस पर भी पड़ सकता है, क्योंकि ये एक ऐसा स्टॉक है जिसमें पिछले दो तीन दिनों से दो तीन ट्रेडिंग सेशन से गिरावट ही देखने को मिल रही है, लेकिन रिटर्न प्रोफाइल आपको पता ही है। यहाँ पे इस वॉलेटाइल मार्केट सिनेरियो में भी पिछले एक महीने के अंदर अट्ठारह परसेंट के आसपास के रिटर्न्स हैं, जो कि कहीं से भी कम नहीं है। लेकिन अगर आप देखो तो 20 सितंबर से लेकर 26 सितंबर यानी कि केवल एक हफ्ते के अंदर ही अंदर ही सात परसेंट का करेक्शन आ चुका है। और यहाँ से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट थोड़ा सा भी ठीक होता है कल तो ये जो करेक्शन है वो रिकवर हो जाए। वहीं लास्ट स्टॉक भी मैं आपको बता देता हूँ जो निकल के आता है अदानी ट्रांसमिशन लिमिटेड। इसमें भी करेक्शन के बाद एक अच्छी खासी रिकवरी आ चुकी है, लेकिन जिस अकॉर्डिंग चीज़ें चल रही हैं तो आप इसको कंसीडर करके चल सकते हो। लास्ट टिप जो है वो मैं आपको यही देना चाहूँगा कि इस मार्केट सिनेरियो में ह्यूज इन्वेस्टमेंट या बल्क इन्वेस्टमेंट ना करें, पार्ट्स में इन्वेस्ट करें। जैसे कि अगर आपको सौ रुपये लगाने हैं तो पच्चीस पच्चीस करके हर एक मार्केट फॉल में आप इन्वेस्ट कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें मैं अपने आपको बता दी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।